कुछ नया करने के लिए इस दुनिया में आए हो कुछ नया बनने के लिए आपका जो गाम है उसमें कुछ तरक्की करो तभी आपकी पहचान बनेगी आपका सहर में रहते हो किसी में भी रहते हो लेकिन उसमें आप अलग निखरोगे कैसे निखरोगी तब आप संघर्ष करोगी तब आप महान बनोगी तब ही आपकी पहचान बनेगी तब ही आपको कोई जानेगा इससे पहले आपको कोई नहीं जानेगा आप उसी भीड में रहोगे जिस भीड में लोग रहते हैं अब उस भीड में वही निकलेगा जो संघर्ष करेगा, वही उस भीड में से निकलेगा और वही अपना नाम बनाएगा, जब तक हम उस पूरे जुंड में, पूरी भीड में सब मिल जुल कर रहते हैं, लेकिन नाम परचार किसका होता है, जो मैनत करता है, संघर्ष करता है, वो ये तो निखरेगा, इससे पहले तो कुछ नहीं होगा ना, इससे पहले तो उस भीड के पराबरी हो आप, और जिसने मेहनत करके, संघर्ष करके, अपना टैलेंट दिखा कर आगे बढ़ दिया, उसका नाम हो जाएगा.